दोस्तों, आज हम Taxi Driver की कहानी सुनने वाले हैं। कहानी की शुरुआत एक Taxi Driver से होती है। नाम है किम। हरे रंग की टैक्सी जिसे वो चला रहा है और मस्ती में गाना गाते हुए आगे जाकर देखता है तो वहाँ ट्रैफिक जाम था। ये देखता है कि क्या हो रहा है। तभी कुछ लोग दिखते हैं जो प्रोटेस्ट कर रहे थे। तभी दूसरी तरफ से सेना के लोग भी उसे दिखते हैं जो लोगों को पीछे हटने के लिए बोल रहे थे। फिर वो प्रदर्शन करने वाले लोगों पर हमला कर देते हैं। ये देखकर वो गाड़ी पीछे करके वहां से जाने लगता है। वो गाड़ी तेजी से भगाता है और अपने आप से कहता है कि इन कमीनों को सऊदी अरेबिया भेज देना चाहिए। वहां जब ये गर्मी में काम करेंगे तो उन्हें समझ में आएगा कि हमारा देश कितना अच्छा है। तभी गाड़ी के आगे एक लड़का दौड़ते हुए आ जाता है। उसे बचाने के चक्कर में वो कार को मोड़ता है और इस चक्कर में उसका एक शीशा टूट जाता है। वो उसे निकल कर डांटने लगता है कि तुम मेरे गाड़ी के आगे कैसे आए। वो बोल ही रहा था कि वो लड़का वहां से भाग जाता है। तभी कोई टैक्सी बोलकर पीछे से आवाज लगाता है। एक आदमी और एक प्रेग्नेंट औरत उसे आवाज लगाती है। औरत दर्द से चिल्ला रही थी। ये उन्हें बैठाता है और हॉस्पिटल के तरफ लेके जाता है। रास्ते में देखता है कि और भी लोग खड़े हैं तो वो रास्ता बदलकर उन्हें लेके जाता है और उस रास्ते में ये भी बोलता है कि पहले बच्चे में थोड़ी तकलीफ होती है, मेरी बीबी को तो बारह घंटे लग गए थे। वो किसी तरह हॉस्पिटल पहुंचते हैं, पर जब ये वहां पहुंचते हैं तो मालूम चलता है कि सवारी अपना पर्स घर में ही भूल गई है। किम को गुस्सा आने लगता है, पर उनकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब थी तो वो उसे जाने देता है, पर वो अपना कार्ड उसे देता है और कहता है कि कल आके पैसे ले जाना। ये कहता है ठीक है। किम बाहर से बहुत सख्त मगर अंदर से बहुत नर्म था। इसके बाद वो अपने घर चला जाता है, अपनी कार को अच्छे से कवर करता है। घर पर उसकी छोटी बेटी थी जो सोई हुई थी। वो उसे उठाता है तो देखता है कि उसके सर पे चोट लगी हुई है। वो समझ जाता है कि ये काम उसके मकान मालकिन के बेटे की है। वो उसे डांटने के लिए जाता है, मगर वो अपनी मालकिन से खुद ही डांट सुन लेता है, क्योंकि उसके बेटे को भी चोट लगी थी और वो ये कहती है कि ये तुम्हारी बेटी ने किया है और उसका तीन महीने का रेंट भी बाकी था। तो फिर वो कुछ कहता नहीं है और घर जाके खाना खाता है। खाना भी उसके मकान मालकिन ने ही भेजा था। खाना खाने के बाद वो दिन भर की कमाई जोड़ता है। रेडियो पर प्रोटेस्ट के बारे में बताया जा रहा था तो उसे लगा कि फिर से काम की कमी होने वाली है। दोस्तों, इसके बाद हम पीटर को देखते हैं जो एक जर्नलिस्ट है। वो है तो जर्मनी से, मगर सात आठ साल से वो जापान में रह रहा है। इसकी मुलाकात बीबीसी के एक पत्रकार से होती है। वो बताता है कि इससे पहले वो साउथ कोरिया में था, जहां अभी मार्शल लॉ लगा हुआ है। उसके कुछ करीबी थे जिनसे उसकी बात नहीं हो पा रही है। पीटर पूछता है कब से बात नहीं हो रही है? ये कहता है दो तीन दिनों से। पीटर अगले ही दिन साउथ कोरिया निकल जाता है। एयरपोर्ट पर बताता है कि वो चर्च से है और मिशनरी के काम से आया है। वहाँ जाकर वो किसी से मिलता है और पता चलता है कि वांगजू में छः दिन से मार्शल लॉ लगा हुआ है। वहाँ क्या हो रहा है किसी को नहीं पता, न ही लोकल न्यूज में कुछ आता है। वहाँ की इलेक्ट्रिसिटी भी काट दी गई है, कोई बाहर नहीं जा सकता। तब पीटर कहता है कि मैं वहाँ जाऊँगा। इसके बाद हम किम को देखते हैं जो अपनी गाड़ी का शीशा ठीक करवाता है और फिर खाना खाता है। तभी उसका मकान मालिक भी वहाँ आता है, दोनों साथ में काम करते थे। फिर वो दोनों कैंटीन में जाते हैं। वहाँ उसे पता चलता है कि कोई अंग्रेज है जो वांगजू जाने के लिए एक लाख रुपए दे रहा है और उसने गाड़ी बुक कर ली है। वो ड्राइवर अभी खा रहा था। किम अपनी गाड़ी लेके तुरंत वहाँ के लिए निकल जाता है और उसी जगह पर जाके उसका वेट करता है। वो उस फॉरेनर को पहचान लेता है, पर उन्होंने कंपनी की गाड़ी मंगवाई थी, पर इसने कहा कि कंपनी की गाड़ी अभी बिजी है इसलिए मैं आ गया। फिर उन्होंने पूछा कि तुम्हें पता है ना कि क्या करना है? इसने कहा कि हाँ, वांगजू जाना है जिसके लिए मुझे एक लाख रुपए मिलेंगे। किम पीटर को लेके वहां से निकल जाता है। जब ये दोनों रास्ते में हैं, किम पूछता है कि कोरिया फर्स्ट टाइम? पीटर सिर्फ इंग्लिश बोलता था और किम कोरियाई, लेकिन वो थोड़ा-थोड़ा इंग्लिश भी जानता था क्योंकि इससे पहले किम सऊदी अरेबिया में टैक्सी चलाता था। पीटर ने पूछा वांगजू कितने दूर है? वो किम को जल्दी चलने के लिए बोल रहा था और फिर चलते चलते वांगजू आ जाता है, लेकिन वांगजू का रास्ता बंद था। किम सोचता है कि क्या करूं, तभी देखता है कि पीछे वाली सवारी यानी पीटर बैग से एक कैमरा निकालता है और शूट करने लगता है। वो किम को आगे जाने के लिए बोलता है। बंद होने के बावजूद ये आगे जाते हैं तो आगे जाकर उन्हें सेना के लोग दिखते हैं, वो भी टैंक के साथ। किम पूछता है कि क्या आप लोग कोई प्रैक्टिस कर रहे हैं? पर वो लोग किम को आगे जाने से मना करते हैं। वो समझ जाता है कि बात सीरियस है। वो गाड़ी घुमा लेता है और जाने लगता है। तब पीटर उससे पूछता है कि क्या ये रास्ता वांगजू जाएगा? तब किम गाड़ी रोक देता है और कहता है कि हम लोग सियोल वापस जा रहे हैं, क्या तुमने देखा नहीं कि वांगजू जाना मना है, हम नहीं जा सकते। तब पीटर ने कहा कि अगर हम वांगजू नहीं जाएंगे तो मैं तुम्हें पैसे नहीं दूंगा, तुम वहां चलो तभी पैसे दूंगा। अब ये फंस गया, पैसे तो उसे चाहिए थे। फिर उसने सोचा ठीक है, वो एक कच्चे रास्ते से गाड़ी को लेके जाने लगता है, पर उसे रास्ता तो पता नहीं था। फिर एक गांव वालों से वो पूछता है, पर उसने भी पहले मना किया कि देखो उधर मत जाओ, पर ये नहीं मान रहा था। फिर उसने एक रास्ता बताया, किम उस रास्ते पर चल पड़ा। ये एक कच्चा रास्ता था। आगे जाकर देखता है तो वहां भी रास्ता बंद था, पर इस बार किम जाकर के उनसे बात करता है। ये मिलिट्री वालों को बोलता है कि मेरे साथ जो सवारी है ये एक बड़ा बिजनेसमैन है, पर इसके कुछ पेपर वांगजू में छूट गए हैं, वहां जाना बहुत ज़रूरी है। वो लोग मान तो नहीं रहे थे, पर वो कहते कि ठीक है, देखो वहाँ दंगे हो रहे हैं, अपना काम जल्दी से करना और वापस निकल जाना। किम कहता है ठीक है। वो आगे जाने लगता है, पर किम कार बीच में रोक देता है। वो कहता है कि आप मुझे मेरे पैसे दे दो तब मैं जाऊंगा। पर पीटर कहता है ठीक है, पर जब हम वापस जाएंगे तो मैं तुम्हें पैसे दूंगा। पर किम कहता है कि नहीं, पैसे तो अभी चाहिए, नहीं तो मैं नहीं जाऊंगा। तब पीटर उसे पचास हजार रुपये देता है और कहता है कि बाकी पैसे वापस सियोल जाने के बाद। किम समझ गया कि ये भी उसी की तरह है। वो कहता है कि ठीक है, वो पैसे ले लेता है। जब ये वांगजू शहर में पहुंचता है तो देखता है कि सभी दुकानें बंद है, बहुत सारे पोस्टर्स लगे हुए हैं, कहीं कोई नहीं दिख रहा है। किम सोच रहा है कि ये सब क्या है। पीटर अपना कैमरा निकाल करके सबको रिकॉर्ड करने लगता है। तभी एक ट्रक में कुछ लड़के लोग दिखते हैं जो हाथों में झंडे लेकर कहीं जा रहे हैं। वो अपनी गाड़ी रोक देते हैं। किम भी अपना कार रोकता है। पीटर जाकर उनसे बात करता है कि मैं एक रिपोर्टर हूं, आप सभी कहाँ जा रहे हैं? पर किसी को इंग्लिश समझ में नहीं आ रही थी। फिर उसमें से एक लड़का आगे निकल करके आता है और वो बात करता है तो सभी को पता चलता है कि ये एक रिपोर्टर है। वो सभी हॉस्पिटल जा रहे थे घायल लोगों को देखने के लिए। पीटर कहता है कि क्या मैं आपके साथ आ सकता हूँ? सभी ने कहा हाँ ठीक है। वो इस बात से खुश थे, पर जैसा ही उन्होंने किम को देखा तो सभी खुशी से तालियां बजाने लगे। एक ने कहा कि हमें इस Taxi Driver को धन्यवाद करना चाहिए। किम ने कहा कि ठीक है ठीक है। वो समझा नहीं कि लोग इतने खुश क्यों हो रहे हैं। उन्होंने किम को यह भी कहा कि आप भी हमारे साथ चलो, पर किम ने कहा कि हाँ ठीक है, मैं अपनी गाड़ी लेकर आपके पीछे पीछे आता हूँ। अब वो ट्रक आगे जाने लगी और किम उसके पीछे, पर थोड़ी दूर जाने के बाद किम अपनी कार को घुमा देता है और वापस सियोल आने लगता है। उसे वहां जाना ही नहीं था। वो समझ गया कि आगे जाने का मतलब लफड़ा। वो वापस आने लगता है। तभी एक बूढ़ी औरत उसे सड़क के किनारे हाथ देती है हॉस्पिटल जाने के लिए। ये रुकता तो नहीं है, पर फिर वापस आता है और उस औरत को अपनी गाड़ी में बैठाता है। वो पूछता है कि हॉस्पिटल में कौन है? ये कहती है कि मेरा पोता, फौज वालों ने उसे बहुत मारा, वो सभी लोगों को बहुत मार रहे हैं। तब इसने कहा कि दादी मैं भी फौज में था, वो ऐसा नहीं कर सकते। ये हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं। वो बूढ़ी औरत उससे बोलती है कि मेरे बेटे को खोजने में मेरी मदद करो। किम अंदर चला जाता है, उसे उसका बेटा मिल जाता है, पर यह फंस जाता है। लोग पहचान लेते हैं कि सियोल का ड्राइवर यही है। इतने देर में पीटर भी वहां आ जाता है। वो किम को कहता है कि तुमने मेरा सामान लिया है। ये कहता है कि नहीं, मैंने तो कोई सामान नहीं लिया है। लोग जाकर के इसके टैक्सी में जाकर देखते हैं तो टैक्सी के पीछे वाले सीट पर एक बैग रखा होता। किम कहता है कि मैंने इसे नहीं देखा।
इसके बाद पीटर किम को पैसे दे देता है, पर इस पर वो लोग इससे झगड़ा करने लगते हैं कि सियोल से आने पर इतना पैसा, ये Taxi Driver गलत है। इस पर किम को गुस्सा आ जाता है, वो सारा पैसा उन्हें दे देता है, बोलता है कि ये लो, मैं एक भी पैसा नहीं लूंगा। इसके बाद वो पीटर और एक लड़के को बैठाता है और वहां से निकल जाता है। किम वापस सियोल जा रहा था। रास्ते में वो उस लड़के से बात करता है कि तुम कौन हो, क्या तुम्हारे घर वालों को पता है कि तुम यहाँ प्रोटेस्ट में शामिल हो और ये सब क्यों कर रहे हो, तुम अपनी पढ़ाई पर क्यों नहीं ध्यान देते। पर वो लड़का कहता है कि तब यहाँ की सेना हमें क्यों मार रही है, हमने ऐसा क्या किया। इसके बाद कार एक गैस स्टेशन पर रुकती है गैस भरने के लिए, पर किम यहाँ भी लड़ जाता है क्योंकि उसने जितने पैसे दिए उसे गैस भरने के लिए, उसने उससे ज़्यादा गैस भर दिया। तब किम ने कहा कि वो बाकी पैसे नहीं देगा, तो उसने कहा कि भाई यहाँ गैस फ्री है। ये सुनकर वो चौंक गया कि यहाँ गैस फ्री है। रास्ते में किम लड़के को पूछता है कि ऐसा क्यों? तब उसने बताया कि इस विद्रोह में जितने भी लोग घायल होते हैं उन्हें टैक्सी वाले ही हॉस्पिटल तक पहुंचाते हैं, इसलिए वो टैक्सी वाले को इतना रिस्पेक्ट दे रहे हैं। इसके बाद वो एक जगह पर रुकते हैं जहां बहुत ज़्यादा दंगे हो रहे थे। ये तीनों एक बिल्डिंग की छत पर चले जाते हैं ताकि पीटर वहां से कुछ वीडियो शूट कर सके। वहां पहले से एक कोरिया का रिपोर्टर था, वो सबको बताता है कि यहाँ से शूट करने का मतलब मारा जाना हो सकता है। रोड पर विद्रोह पूरी तरह से चल रहा था, सेना के लोग प्रोटेस्ट करने वाले को बुरी तरह से मार रहे थे। उन्हें बस किसी भी तरह उन्हें रोकना था, चाहे कुछ भी हो जाए। किम आराम से बैठकर खा रहा था। बाकी लोग देख के हैरान थे कि ये इतनी आराम से कैसे है। नीचे लोग बुरी तरह से मारे जा रहे थे। उनके साथ जो लड़का था वो कहता है कि मैं ऐसा नहीं देख सकता। वो नीचे रोड पर जाने की बात करता है। किम कहता है कि पागल हो, मारे जाओगे। यहाँ ठीक है, यहाँ तो सब कुछ शूट कर सकते हो, पर सब लोग नीचे चले जाते हैं। तब किम को भी आना पड़ता है। वहां जाकर लोगों के बीच में उसे बहुत मार पड़ती है। सभी लोग भाग रहे थे, सब कुछ बहुत खराब था। किसी ने पीटर को वीडियो बनाते हुए देख लिया तो वो उसे पकड़ना चाहते थे, पर समय रहते ये लोग वहां से निकल गए। अब किम और पीटर सियोल की तरफ वापस आने लगते हैं। उनके साथ जो लड़का था उसे वहीं रास्ते में उतार कर उसे छोड़ने के बाद वो जैसे ही गाड़ी को स्टार्ट करता है तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है। उतने में ही कुछ और Taxi Driver भी वहां आ जाते हैं। ये सभी टैक्सी को गैरेज में लेके जाते हैं, पर जाने के बाद पता चलता है कि टैक्सी अभी नहीं बन पाएगी, अब ये सुबह ही हो पाएगा। किम घबरा जाता है। वो पूछता है कि यहाँ कोई फ़ोन है क्या, पर सबने कहा कि नहीं, यहाँ की फ़ोन लाइनें काट दी गई है। किम परेशान हो जाता है। वो कहता है कि मेरी बेटी है ग्यारह साल की, वो मेरा इंतज़ार कर रही होगी, वो घर पर अकेले है। वो रोने जैसा हो जाता है। तब पीटर उसे बाकी पैसे देता है गाड़ी ठीक करने के लिए, पर किम गुस्सा हो जाता है। वो कहता है कि मैंने तुमसे पैसे मांगे क्या?
तुम्हें पता था कि यहाँ आना कितना खतरनाक हो सकता है, फिर भी तुम आए और अब यहाँ से जाना मुश्किल हो रहा है। इन दोनों में मारपीट हो जाती है। इसके बाद ये सभी वहाँ के एक ड्राइवर के घर पर जाते हैं। उसकी वाइफ सभी के लिए अच्छा सा खाना बनाती है। सभी लोग एक दूसरे के साथ हंसी मजाक करते हैं। पर इधर सेना के लोग पीटर को खोज रहे थे क्योंकि उन्होंने उसे वीडियो बनाते हुए देख लिया था और वो नहीं चाहते थे कि ये दुनिया जान पाए कि यहाँ पर क्या हो रहा है। इसके बाद ये सभी टीवी देखते हैं जहाँ गलत समाचार दिया जा रहा था। वो ये कि सरकार विद्रोह को अच्छे से हैंडल कर रही है और सिर्फ तीन लोग मारे गए हैं। ये सुनकर सभी को बहुत ख़राब लगा। वो टीवी बंद करके हंसी मजाक करने लगे। तभी गोलियों की आवाज़ आती है। ये सभी बाहर निकलते हैं और देखते हैं तो टीवी स्टेशन को उड़ा दिया गया है। वहाँ आग जल रही थी। सभी लोग टीवी स्टेशन पर जमा हो रहे थे। ये सब भी जाते हैं। पीटर वहाँ का एक वीडियो बनाता है। उस जगह पर सेना के लोग भी आते हैं और वो पीटर को वीडियो बनाते हुए देख लेते हैं। वो पीटर को पकड़ने के लिए आगे आते हैं, पर इनमें जो बच्चा था उसे पता चल जाता है कि पुलिस पीटर को पकड़ने के लिए आ रही है। वो किम और पीटर को वहां से लेकर भागने लगता है, पर किसी तरह वो बच्चा पकड़ा जाता है। ये सब एक अंधेरे बिल्डिंग में थे। सोल्जर पीटर को कहता है कि सामने आओ, नहीं तो मैं इसे मार दूंगा। किम बोलता है पीटर को कि उसे वो कैमरा दे दो, नहीं तो वो उसे मार देंगे। पर वो लड़का कहता है कि नहीं, यहाँ से चले जाओ और दुनिया को दिखाओ कि यहाँ क्या हो रहा है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इसके बावजूद किम वो कैमरा दे देना चाहता था, पर पीटर नहीं, वो इस वीडियो की अहमियत को समझता था। ये दोनों भागने लगते हैं। किम एक जगह पर थक जाता है तो वो क्या देखता है कि सेना ने एक ट्रक में लोगों को बांध रखा है और उसे वो मार रहे हैं। उसके बाद वो वहां से भागता है तो एक सैनिक उसे पकड़ लेता है। वो उसे पूछता है कि बता वो रिपोर्टर कहाँ है, पर यह नहीं बताता, बल्कि वो अपने बारे में बताता है कि वो किसी के खिलाफ नहीं है, वो बस एक Taxi Driver है जो सियोल में रहता है। ये सुनने के बाद वो और भी गुस्सा हो जाता है कि तुम ही वो Taxi Driver हो जिसने उस रिपोर्टर को यहाँ लाया। वो किम को बहुत बुरी तरह से मारने लगता है। वो उसे जान से ही मार देता, पर पीटर ने सही वक्त पर आकर उसे बचा लिया। इसके बाद वो वहाँ के Taxi Driver के घर चला जाता है जहाँ ये सब रात में रुके थे। किम बहुत परेशान था, वो रो रहा था और पीटर वहाँ बैठा हुआ था। तब किम ने बताया कि इससे पहले वो सऊदी अरेबिया में रहता था, जहाँ उसने अच्छा पैसा कमाया, पर सारा पैसा वाइफ के इलाज में खर्च हो गया। उसी ने मुझसे कहा था कि अपनी एक टैक्सी खरीद लो। उसके जाने के बाद मैं बहुत शराब पीने लगा और मेरी बेटी अपनी माँ को बहुत याद करती।
उसे देखकर मैंने फिर पीना छोड़ दिया और आज वो घर पर अकेली है। सुबह होते ही किम घर से बाहर निकल जाता है। वो सियोल जाना चाहता था अपनी बेटी के लिए। वो जब अपने टैक्सी के पास पहुंचा तो उसके ड्राइवर दोस्त जिसके घर पर रुका था वो वहां पे आता है और कहता है कि सारे जगहों पर तुम्हारी गाड़ी को खोजा जा रहा है। तो वो उसे एक नकली नंबर प्लेट देता है और एक मैप देता है जिसमें वहां से निकलने के गुप्त रास्ते बने हुए थे और कुछ पैसे देता है जो पीटर ने उसे देने के लिए कहा था। कि वो पैसे लेने से इनकार करता है, पर उसका दोस्त उसे जबरदस्ती उससे पैसे रखने के लिए बोलता है और कहता है कि तुम जाओ, तुम्हारी बेटी घर पर तुम्हारा इंतजार कर रही है। किम वहां से चल देता है। सुबह सुबह का टाइम था। सैनिकों ने इसकी टैक्सी को देखा पर इसका नंबर चेंज था तो वो बच गया। उसके बाद कुछ दूर जाके पहले वो अपनी गाड़ी को ठीक करवाता है जिसमें उसे थोड़ा समय लगता है। तो वो पहले अपनी बेटी के लिए एक सुंदर सी चप्पल लेता है, फिर वो जा करके खाना खाता है। वहाँ जाकर लोगों को बोलते हुए सुनता है कि वहाँ लोग बिना मतलब का विरोध कर रहे हैं, जिसमें हमारे दो तीन मासूम सैनिक मारे गए हैं। पर हालात क्या था वो किम जानता था, पर उसने किसी से कुछ कहा नहीं। वो वहां से अपने घर के तरफ निकल गया, पर उसका दिमाग शांत नहीं था। उसे लग रहा था कि वो जो कर रहा है वो गलत कर रहा है, वहां सभी लोग मर रहे हैं और मैं अपने घर जा रहा हूँ। वो रास्ते में बस यही सोच रहा था, यहाँ तक कि वो रोने लगा। वो समझ नहीं पा रहा था कि वो गलत कर रहा है कि सही कर रहा है। पर फिर उसने अपनी टैक्सी मोड़ी और वहां से वापस चला गया। जाकर पता चलता है कि सभी हॉस्पिटल में है। फिर वो हॉस्पिटल जाता है, जाकर देखता है कि एक तरफ से लाशें रखी हुई है जिन्हें घसीट घसीट कर मार दिया गया है। पीटर भी वही था, वो भी लाशों को देखकर बेसुध पड़ा था। तब किम पीटर को कहता है कि तुम बैठे क्यों हो, तुम्हें तो इन सब की वीडियो बनानी चाहिए। तब पीटर उठता है और उन सभी लाशों का वीडियो बनाता है। पीटर किम को कहता है कि तुम सियोल चले जाओ, पर यह कहता है कि नहीं, तुमने मुझे पैसे दिए हैं, मैं एक Taxi Driver हूँ, अब मैं तुम्हें यहाँ से लेके ही जाऊँगा। इसके बाद ये सभी सड़क पर जाते हैं। सड़क पर अजीब माहौल था। एक तरफ सेना के लोग बंदूक लिए, दूसरी तरफ निहत्थे लोग, पर फिर भी सेना उन पर गोलियां चला रही थी। जो सामने आए उसे मार देती। ये बड़ा दर्दनाक दृश्य था। लोग सड़कों पर गिरते जा रहे थे। तब सभी Taxi Driver ने फैसला किया कि वो ऐसे नहीं देख सकते। वो अपनी टैक्सी लेकर सड़क पर आ गए और जितने लोग घायल थे उन्हें टैक्सी में बैठा कर ले जाने लगे। सेना के लोग उन पर भी गोलियां बरसा रहे थे, पर इन लोगों ने हार नहीं मानी। पर सब लोगों ने पीटर और किम को कहा कि अब आप लोग यहाँ से निकल जाओ, अगर अभी नहीं निकले तो कभी नहीं निकल पाओगे और आप ही दुनिया को ये दिखा सकते हैं कि यहाँ क्या हो रहा है। पीटर ने किम को कहा कि हमें चलना होगा। किम भी रेडी हो गया। ये दोनों तेजी से उस जगह से निकले। सेना ने इन लोगों को जाते हुए देख लिया और वो इसके पीछे लग गए। किम टैक्सी को एक खुफिया रास्ते से लेके जा रहा था, मगर वहां सोल्जर थे। पर किम ने कहा कि मैं कैसे भी करके आपको यहाँ से जरूर निकालूंगा।
सोल्जर आके उसका टैक्सी चेक करते हैं, पर जो टैक्सी को चेक कर रहा था, जो सोल्जर, उसने गाड़ी के डिक्की में देखा कि एक दूसरा नंबर प्लेट रखा हुआ है। वो समझ गया कि वो जिस टैक्सी को खोज रहा है वो यही है, पर वो अपने लोगों को कहता है कि इस टैक्सी को जाने दो। शायद वो भी चाहता था कि लोग ये देख सके कि यहाँ क्या हो रहा है। वो जैसे ही वहाँ से निकलने वाले होते हैं कि उन्हें मैसेज आता है कि सभी फॉरेनर को रोका जाए। तब किम गाड़ी स्टार्ट कर चुका था। वो गाड़ी को तेजी से भगाता है और वहाँ से निकल जाता है, पर और चार बड़ी गाड़ियाँ सेना की उसके पीछे पड़ जाती है। चारों ने मिलकर किम के गाड़ी को घेर लिया। ऐसा लगा कि वो पकड़ा जाएगा, पर तभी पीछे से और चार टैक्सियाँ आती है जो किम को भागने में मदद करती है। ये सभी उन गाड़ियों से जमकर मुकाबला करती है। ये गाड़ियाँ उनको आगे जाने ही नहीं देती, पर धीरे धीरे ये गाड़ियाँ लड़कर टूट जाती है। ये सब अच्छे से लड़ते हैं, जिसकी बदौलत किम वहां से निकल पाता है। इसके बाद वो सीधे एयरपोर्ट चले जाते हैं। पीटर की फ्लाइट सुबह थी, पर वो उसी समय की टिकट लेता है। कोरिया की सरकार उसे खोजते रह जाती है। ये अपना सारा फुटेज एक डब्बे में ले लेता है और किम से उसका फ़ोन नंबर भी लेता है और ये कहता है कि अगली बार जब मैं आऊँगा तो तुमसे ज़रूर मिलूंगा। उसके बाद पीटर कहता है कि किम, तुम एक अच्छे आदमी हो और तुमने एक अच्छा काम किया। किम ने भी कहा कि तुमने भी अच्छा काम किया। फिर ये दोनों आखिरी बार मिलकर अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। इसके बाद किम अपने घर पहुंचता है, जहां उसकी बेटी उसका वेट कर रही थी। किम उसे गले लगाकर रोने लगता है और अपनी बेटी को सॉरी बोलता है। पीटर की वीडियो के जरिए दुनिया ये जान पाती है कि कोरिया कैसे जुल्म कर रही है, कैसे लोग वहाँ मारे जा रहे हैं। कुछ समय बाद पीटर वापस कोरिया आता है और किम को खोजता है, पर वो उसे नहीं मिलता। उसने जो नंबर पीटर को दिया था वो गलत था और न ही उसके नाम से कोई Taxi Driver था। बहुत सालों बाद वापस पीटर कोरिया आता है। अब वो बूढ़ा हो चुका है, पर उसे अवार्ड दिया जा रहा था उस समय के उसके काम के कारण। पीटर ने कहा कि जो भी कुछ हुआ इन सब में मुझे एक चेहरा याद आता है, मेरे दोस्त और Taxi Driver किम का। अगर वो नहीं होता तो ये सब नहीं हो पाता। मैं एक बार फिर से उससे मिलना चाहता हूँ। ये खबर किम को एक न्यूज़पेपर से मिलती है। वो भी कहता है कि मैं भी आपसे मिलना चाहता था, पर कोई बात नहीं, हम अखबार से ही मिल लेते हैं। किम आज भी टैक्सी चला रहा है और वो खुश है। और दोस्तों, ये कहानी यहीं ख़त्म हो जाती है। कहानी सुनने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।